नमस्कार दोस्तों, जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे मेरे आने वाले सारे नोटिफिकेशन आपको मिल सकें।
तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में जो पुराने बोर्ड हैं उन पर मॉड्यूलर बोर्ड किस प्रकार लगाए जाते हैं और उनका लुक क्या होता है ये मैं बताऊंगी। तो सबसे पहले हमने पुराने बोर्ड पूरे निकाल लिए हैं। देखिए आप वीडियो में आपको साफ दिखाई दे रहा है। और चारों तरफ छपाई करवा के पट्टे की सहायता से जो एक्स्ट्रा सीमेंट है वो हमने सबसे पहले निकाल ली और अंदर एल्यूमिनियम का बोर्ड लगा दिया है। अंदर के पूरे पाइप में हमने नई फिटिंग डाली है तथा जो केबल के जो तार हैं वो भी सारे चेंज करा दिए हैं। फिर प्लास्टर ऑफ पेरिस को पानी में मिलाकर हम ऐसा एक गाढ़ा घोल बना लेंगे। वीडियो में आप देख सकते हैं। और इसे चारों तरफ जहां हमने सीमेंट लगाई है उसके ऊपर लगा देंगे, जिससे ये और पक्का हो जाएगा। पट्टे की सहायता से लगाएंगे क्योंकि हमें कॉर्नर को भी शेप देना है।
फिटिंग हो रही है लाइट की, तो मैंने कुछ सामान खरीदा है, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए।
तो हमने सबसे पहले ऐसे बोर्ड ख़रीदे हैं। भैया ने हमें जितनी क्वांटिटी बताई थी, हमने कम अच्छी कंपनी के, रियो कंपनी के बोर्ड, स्विच बोर्ड वगैरह सब ले लिए हैं, जो जो सामान है। इसका भी मैंने एक वीडियो बनाया है जिसको आप देख सकते हैं मेरे ही चैनल में, स्माइल विद PRATIBHA में। ये देखिए स्विच बोर्ड है। अब हम इन स्विच बोर्ड को बनाते कैसे हैं ये बताएंगे। सारी जितनी भी बटन हैं उनको हम सेट करेंगे स्क्रू ड्राइवर की सहायता से। अब हम इंडिकेटर लगाएंगे इसमें। इंडिकेटर लगाने से ये होता है कि आपको र, र, पता चलता रहता है कि आपके घर में लाइट है कि नहीं है और सारे स्विच अच्छे से चल रहे हैं कि नहीं है, तो ये बहुत ज़रूरी है। और पंखे लगाने के लिए रेगुलेटर भी इसी में हम स्विच बोर्ड में लगा देते हैं। ये देखिए हमने सारे अंदर के तार पूरे चेंज कराए हैं क्योंकि हमारी फिटिंग बहुत पुरानी हो गई थी। ये पूरे चेंज हो चुके हैं, अंदर लगा दिए गए हैं। ये देखिए भैया अंदर ही अंदर सारे केबल तार बदल रहे हैं अंदर के। नए सिरे से फिटिंग कराने का ये फ़ायदा है कि जो पुराने तार रहते हैं शॉर्ट सर्किट हो जाते हैं, लेकिन अब ये वाली प्रॉब्लम हमारी पूरी ख़त्म हो जाएगी। ये देखिए हमारे बोर्ड लग के तैयार हो चुके हैं, इंडिकेटर वगैरह सब लगा दिए गए हैं। लुक भी देखिए कितना सुंदर आ रहा है।
तो कमेंट सेक्शन में हमें ये ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारे यहाँ के बोर्ड का लुक कैसा लगा और पुराने बोर्ड में और नए बोर्ड में क्या अंतर आपको समझ में आया।